आप सभी दोस्तों को मेरे YouTube channel biology click में मोस्ट welcome है और आज हम इस वीडियो में पंचायती राज व्यवस्था के सेकेंड पार्ट को पढ़ाएंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है एग्जाम के व्यू से, क्योंकि अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को एक साथ समाहित करके ये वीडियो बनाई जा रही है। लंबी होने के कारण इसको कई पार्ट में हम डिवाइड करेंगे और इसका फर्स्ट पार्ट यदि आप ना देखे हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से उसको देख सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। तो बिना देरी के आते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम किस तिथि से लागू हुआ? ऑप्शन है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, बी कह रहा है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, सी ऑप्शन कह रहा है एक मई उन्नीस सौ तिरानवे और डी ऑप्शन कह रहा है अभी लागू नहीं हुआ है। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित हैं। ऑप्शन है पंचायती राज संस्थाओं में, बी ऑप्शन कह रहा है राज्य विधानसभाओं में, सी कह रहा है मंत्रिमंडल में और डी ऑप्शन कह रहा है लोकसभा में। ये झारखंड पीसीएस 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। पंचायती राज संस्थाओं में वन थर्ड यानी तैंतीस परसेंट लगभग महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ? ऑप्शन है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, बी कह रहा है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, सी ऑप्शन कह रहा है चौबीस मई उन्नीस सौ तिरानवे और डी में कह रहा है चौबीस मई उन्नीस सौ चौरानवे। तो पहला जो आप क्वेश्चन पढ़े थे, देखिए उसी को कैसे घुमा के क्वेश्चन पूछा है। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? ऑप्शन ए केंद्र सरकार, बी कह रहा है राज्य सरकार, सी कह रहा है जिला न्यायाधीश और डी ऑप्शन कह रहा है चुनाव आयोग। ये बिहार पीसीएस 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्य सरकार के द्वारा जो पंचायत के चुनाव होते हैं उसको कराने का फैसला लिया जाता है। ओके, चूंकि चुनाव का पूरा प्रबंधन का कार्य राज्य का जो निर्वाचन आयोग होता है उसके द्वारा होता है, परंतु जो दिशा निर्देश होता है वो राज्य की सरकार के दिशा निर्देश के आधार पे ही राज्य का जो निर्वाचन आयोग है, ठीक है, वह उस कार्य को भली भांति निपटाता है। अब जिस राज्य में जो भारतीय संविधान का जो भाग नौ अनिवार्य रूप से लागू है वहीं पे पंचायत का चुनाव होता है, ठीक है। और हम बताते हैं जो पंचायत का चुनाव होता है वो भारतीय संविधान के जो आर्टिकल 243 है, 243 के के खंड एक में इसका वर्णन किया गया है। ओके।
और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में पंचायती राज को प्रारंभ किया गया। ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी, बी ऑप्शन कह रहा है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी, सी में कह रहा है उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी और डी ऑप्शन कह रहा है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में राजस्थान के नागौर में सबसे पहले पंचायती राज को प्रारंभ किया गया। दूसरा राज्य जो है आंध्र प्रदेश है। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज प्रथम प्रवर्तित किया गया। ऑप्शन है आंध्र प्रदेश में, बी कह रहा है उत्तर प्रदेश में, सी कह रहा है हिमाचल प्रदेश में और डी ऑप्शन कह रहा है राजस्थान में। एसएससी 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का आंसर अभी आपको पहले ही क्वेश्चन बताया गया इसके, इसका आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान के नागौर में सबसे पहले पंचायती राज का शुभारंभ किया गया। और अगला क्वेश्चन देखिए फिर से रिपीट कर रहा है कि भारत में सबसे पहले राजस्थान में पंचायती राज की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका डायरेक्ट हम आंसर बता दे रहे हैं, इसका आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि स्थानीय ग्रामीण शासन के रूप में पंचायती राज प्रणाली सर्वप्रथम क्रमानुसार अपनाई गई थी। ऑप्शन है आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश द्वारा, बी कह रहा है राजस्थान और मध्य प्रदेश द्वारा, सी ऑप्शन कह रहा है आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल द्वारा, डी ऑप्शन कह रहा है राजस्थान और आंध्र प्रदेश द्वारा। ये यूपी पीसीएस 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा ऑप्शन डी। आपको बताया भी गया है कि राजस्थान के नागौर में सबसे पहले लागू किया गया और उसके बाद से आंध्र प्रदेश द्वारा इसको लागू किया गया। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और डैश डैश में आरंभ की गई। ये बिहार पीसीएस 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका सीधा सा डायरेक्ट आंसर बता दे रहे हैं। राजस्थान के बाद से जो दूसरा स्थान था वो था आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत में पंचायती राज का शुभारंभ निम्नलिखित में से कहां पर किया गया था? तो इसका भी डायरेक्ट आंसर बता दे रहे हैं, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, राजस्थान के नागौर में सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को पंचायती राज का शुभारंभ किया गया। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रतिवेदन है। ऑप्शन है सरकारिया आयोग प्रतिवेदन, बी कह रहा है प्रशासनिक सुधार आयोग प्रतिवेदन, सी ऑप्शन कह रहा है बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन और डी में कह रहा है आनंदपुर शाही प्रस्ताव। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा ऑप्शन सी, बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन जो पंचायती राज की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण प्रतिवेदन है। ठीक है, यह त्रिस्तरीय प्रणाली को लागू कराने के लिए प्रतिवेदन दिए थे। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया गया।
ऑप्शन है महात्मा गांधी द्वारा, बी कह रहा है विनोबा भावे द्वारा, सी कह रहा है जयप्रकाश नारायण द्वारा और डी ऑप्शन कह रहा है बलवंत राय मेहता द्वारा। तो देखिए जो पंचायती राज लाने का जो प्रमुख भूमिका है वो बलवंत राय मेहता द्वारा है, इसलिए जो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया गया वह इन्हीं के द्वारा दिया गया। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्राप्त करने की अनुशंसा करने वाली समिति का नाम था। ऑप्शन है अशोक मेहता समिति, बी ऑप्शन कह रहा है जी बी के राव समिति, सी में कह रहा है एल एम सिंघवी समिति और डी में कह रहा है के संथानम समिति। ये एम पी पी सी एस 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा option C, L M Singhvi समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्राप्त करने की अनुशंसा करने के लिए सिफारिश की थी। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति के द्वारा किया गया था? ऑप्शन है बलवंत राय मेहता समिति, बी कह रहा है अशोक मेहता समिति, सी ऑप्शन कह रहा है जी बी के राव समिति और डी ऑप्शन कह रहा है हनुमंत राव समिति। एमपी पीसीएस 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ए, बलवंत राय मेहता समिति ने जो पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था है उसको लागू करने की सिफारिश किए थे। अब त्रिस्तरीय का मतलब यह है कि ग्राम स्तर पर चुनाव होगा, ब्लॉक स्तर पर चुनाव होगा और जिला स्तर पर चुनाव होगा, इसी को त्रिस्तरीय व्यवस्था कहते हैं। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि जिस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायती राज की सिफारिश की उसका सभापति कौन था? ऑप्शन है के एम पन्नीकर, बी कह रहा है एच कुंजरू, सी ऑप्शन कह रहा है बलवंत राय मेहता और डी ऑप्शन कह रहा है महात्मा गांधी। ये यूपी पीसीएस 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो जाएगा ऑप्शन सी। जो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायती राज की सिफारिश की थी जिस समिति ने, उस समिति के जो सभापति थे उनका नाम बलवंत राय मेहता था। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन है पंचायत व्यवस्था भारतीय ग्रामीण जीवन युग्मों से एक अभिन्न अंग है। बी कह रहा है तिहत्तरवां संशोधन 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ। सी कह रहा है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 243 जी उसके महत्व को बढ़ाता है। और डी ऑप्शन कह रहा है यह एक त्रिस्तरीय जैविकी रूप से जुड़ी संरचना है। ये यूपी पीसीएस 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा ऑप्शन बी। देखिए जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था वो 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को न होकर 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ। बाकी अन्य जितने विकल्प हैं वो सब सही हैं। ओके।
और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्तर पर करने का सुझाव दिया गया था? तो देखिए इसका सीधा डायरेक्ट आंसर बता दे रहे हैं, इसका आंसर होगा सी, तीन स्तरों पे, जिसको हम त्रिस्तरीय प्रणाली कहते हैं, पर सुझाव दिया था जो बलवंत राय मेहता समिति थी। अब त्रिस्तरीय प्रणाली का मतलब यह है कि ग्राम स्तर, फिर उसके बाद से ब्लॉक स्तर और जिला स्तर पे पंचायत चुनाव कराने का सुझाव दिया गया था। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि बलवंत राय मेहता समिति ने किसको अधिक शक्तिशाली बनाने का सुझाव दिया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है gram sabha, बी कह रहा है gram panchayat, सी कह रहा है पंचायत समिति और डी ऑप्शन कह रहा है जिला परिषद। तो देखिए जो बलवंत राय मेहता समिति थी उन्होंने सबसे ज्यादा शक्तिशाली बनाने का सुझाव पंचायत समिति को दिया था, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। ओके। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था कैसी होती है? ऑप्शन है ग्राम, ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर पर चार स्तरीय व्यवस्था, तो ये गलत है। बी करा ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर तीन स्तरीय संरचना, तो ये ऑप्शन सही है। ये एस एस सी 2013 में पूछा गया है, बाकी विकल्प पढ़ने की जरूरत नहीं है। आते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि बलवंत राय समिति प्रतिवेदन के अनुसार महत्वपूर्ण संस्था है। ऑप्शन है gram panchayat, बी करा जिला परिषद, सी ऑप्शन करा पंचायत समिति और डी कह रहा है सहकारी समिति। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो जाएगा ऑप्शन सी, पंचायत समिति बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन के अनुसार सबसे शक्तिशाली और महत्वपूर्ण संस्था है। ओके। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन पंचायती राज संस्था नहीं है? ऑप्शन है जिला परिषद, बी करा पंचायत समिति, सी करा gram panchayat और डी ऑप्शन करा है नगर परिषद। तो देखिए नगर परिषद को छोड़ के बाकी सभी, इसलिए इसका जो सही विकल्प होगा होगा डी, नगर परिषद पंचायती राज संस्था नहीं है। ओके। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज संस्थाओं के संगठन के दो स्तर होने का सुझाव दिया था। ऑप्शन है अशोक मेहता समिति ने, बी करा सादिक अली समिति ने, सी करा रामन्नार सॉरी राजमन्नार समिति ने और डी ऑप्शन कह रहा है सरकारिया आयोग रिपोर्ट ने। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा ऑप्शन ए, द्विस्तरीय स्तर पे कराने का जो सुझाव दिया था वो अशोक मेहता समिति द्वारा दिया गया था। ओके। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पंचायती राज के चुनावों में राजनीतिक दलों को खुले तौर से चुनाव चिन्हों के आधार पर भाग लेने देने का सुझाव किस समिति ने दिया? ऑप्शन है बलवंत राय मेहता समिति, बी करा अशोक मेहता समिति, सी करा सादिक अली समिति और डी ऑप्शन कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा ऑप्शन बी, अशोक मेहता समिति द्वारा जो पंचायती राज के चुनाव में राजनीतिक दल थे उनको खुले तौर से चुनाव चिन्हों को के आधार पर भाग लेने देने का सुझाव दिया गया था। ओके, और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि 1977 में केंद्र सरकार ने पंचायती राज संस्था की कार्यप्रणाली और ढांचे में सुधार लाने के उद्देश्य से किस समिति को नियुक्त किया? ऑप्शन है अशोक मेहता समिति, बी कह रहा है रजनी कोठारी समिति, सी ऑप्शन कह रहा है राजमन्नार समिति और डी ऑप्शन कह रहा है एजी नूरानी समिति। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा हो जाएगा ऑप्शन ए, अशोक मेहता समिति। ओके, और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न अंतिम प्रश्न पूछ रहा है कि देश में पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर किया गया? ऑप्शन है कृष्णमाचारी समिति, बी कह रहा है बलवंत राय मेहता समिति, सी कह रहा है जी डी सेठी समिति और डी ऑप्शन कह रहा है एन जी रंगा समिति। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, बलवंत राय मेहता समिति के आधार पर ही देश में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ हुआ। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.